नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे दोस्तों, अगर आप rummycircle खेलते हो तो rummycircle में से पैसा कैसे withdrawal कर सकते हो अपने bank account में। दोस्तों मैं आपको पूरा इजी तरीके से बताऊंगा और स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा, और साथ ही इस वीडियो में मैं आपको पेमेंट प्रूफ भी दूंगा और साथ ही आपको बताऊंगा कि आपके bank account में कितना देर के बाद आपके bank account में रिसीव होता है। तो दोस्तों चलिए हम इस वीडियो को शुरू करेंगे। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को जरूर दबा लें ताकि हमारे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले मिल सके। तो चलिए दोस्तों आज की इस कमाल की वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले आपको rummycircle app को ओपन करना है। दोस्तों अगर आपके पास ये ऐप नहीं है तो हमारे डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक होगा, वहाँ से जाकर के डाउनलोड कर सकते हो। सिंपल से दोस्तों rummycircle app को ओपन करना है। तो दोस्तों इस तरह से यहाँ पर ओपन करना है। ओपन करने के बाद इस तरह से लोडिंग होगा। लोडिंग होने के बाद दोस्तों आपके सामने एड आएगा। यहाँ पर एड को आपको सिंपल से कट कर देना है। दोस्तों कट करने के बाद आपका जो यहाँ पर एक लोकेशन का परमिशन मांगेगा, आपको लोकेशन के परमिशन पे ओके कर देना है। तो दोस्तों मेरा ऐप यहाँ पे बिल्कुल से ओपन हो चुका है। दोस्तों मेरे वॉलेट में अभी देख सकते हो पंद्रह सौ इक्कीस रुपया मेरे वॉलेट में अभी है। तो दोस्तों इसको मैं जब चाहूँ तब यहाँ पे withdrawal कर सकता हूँ। withdrawal करने के लिए आपको थ्री डॉट पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको नीचे की तरफ इस तरह से स्क्रोल डाउन करना है। दोस्तों यहाँ पर आपको एक मिलेगा withdrawal केस, जो कि आप यहाँ पर हमारे स्क्रीन पे देख सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर withdrawal केस का एक ऑप्शन होगा, सिंपल से आपको यहाँ पर क्लिक करना है। दोस्तों फिर आपके सामने इस तरह से कुछ पेज आपके सामने लोडिंग होगा और लोडिंग होने के बाद सक्सेसफुली ये ओपन हो जाएगा। दोस्तों ओपन हो जाएगा। अगर आप पहली बार इससे पैसा निकालते हो तो आपको केवाईसी करना होगा। दोस्तों केवाईसी करोगे इसके बाद ही आप पैसा निकाल सकते हो। केवाईसी करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर bank account ऐड करना होगा। bank account ऐड करने के लिए दोस्तों मैंने पहले से डाउन यहाँ पर ऐड करके रखा हुआ है bank account. तो दोस्तों मैं चलिए हम आपको फिर से आपको बता देते हैं कि bank account कैसे ऐड करना है। एडिट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर अकाउंट नंबर और यहाँ पर फिर से आपको अकाउंट नंबर डालना होगा। दोस्तों bank account डालने के बाद आपको आईएफएससी कोड और बैंक नेम आपको डालना होगा। उसके लिए आपको नीचे में एक एडिट का ऑप्शन दिख रहा होगा आपके सामने, वहीं अकाउंट नंबर के नीचे में आपको उस पर सबसे पहले आपको क्लिक करना होगा। दोस्तों जब आप क्लिक करोगे तो आपको नीचे में एक आईएफएससी कोड डालने का ऑप्शन आ जाएगा। दोस्तों डालने के बाद आईएफएससी कोड डालने के बाद आपको यहाँ पर सर्च पे क्लिक करना है। फिर आपको यहाँ पर बैंक नेम डालना है और यहाँ पर ब्रांच का नाम डालना है। दोस्तों डालने के बाद आपको यहाँ पर सर्च पे क्लिक कर देना है। फिर आपका bank account ऐड हो जाएगा इस तरह से। और यहाँ पर देख सकते हैं मेरे वॉलेट में अभी पंद्रह सौ इक्कीस रुपया है। आपको यहाँ पर पैसा निकालते वक्त आपको ध्यान देना है। दोस्तों आपको इंटर अमाउंट की जगह आपको कम से कम एक सौ रुपया डालना होगा, तभी आप पैसा निकाल सकते हो। मिनिमम यहाँ पर withdrawal एक सौ रुपया यहाँ पर आपको बता दिया गया है। तो चलिए दोस्तों हम यहाँ पर इंटर अमाउंट पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद चलिए हम ग्यारह सौ बीस रुपये यहाँ से निकालेंगे, हम यहाँ पर इंटर कर देंगे। और दोस्तों उसके सामने आपको एक withdrawal का ऑप्शन दिख रहा होगा, उस पर आपको सबसे पहले क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद इस तरह से आपके सामने ये लोडिंग होने लगेगा। दोस्तों लोडिंग होने के बाद आपके सामने रिसीविंग आ जाएगा आपका बैंक डिटेल का। और यहाँ पर देख सकते हो withdrawal अमाउंट एक ग्यारह सौ बीस रुपया लिखा गया है और नीचे में कन्फर्म का ऑप्शन होगा, उस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर कुछ देर प्रोसेसिंग में जाएगा। प्रोसेसिंग के बाद आप देख सकते हो रिक्वेस्ट रिसीव हो गया है। मैंने पैसा निकालने के लिए रिक्वेस्ट उनको भेज दिया है। इसके बाद आपको रीडायरेक्ट इस पेज पे आपको ऑटोमेटिक कर देगा। ऑटोमेटिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप आ करके स्टेटमेंट अपना चेक कर सकते हो। आप यहाँ पर डेट देख सकते हो, तेरह जुलाई यहाँ पर सब कुछ देख सकते हो, डेट टाइम सब कुछ देख सकते हो कि मैंने पैसा कब निकाला है और किस टाइम में निकाला।
दोस्तों सब कुछ कंप्लीट होने के बाद इस तरह से आपको यहाँ पर जब आपके bank account में पैसा पहुँच जाएगा तो आपको यहाँ पर यहाँ पर सही का निशान आपके सामने लग जाएगा। दोस्तों ज़्यादा जानकारी के लिए आपको यहाँ पर withdrawal स्टेटस पे जब आप जाओगे तो यहाँ पर अच्छी तरीके से आप यहाँ पर देख सकते हो और यहाँ पर पढ़ सकते हो कि आपके bank account में कहाँ तक पैसा यहाँ पर आया हुआ है। दोस्तों जब आपका bank account में पैसा आ जाएगा तो आपके नीचे में देख सकते हो withdrawal सक्सेसफुल है, उसी तरीके से आपको यहाँ पर ऊपर वाला में भी आपको लग जाएगा। तो दोस्तों चलिए हम यहाँ से आपको वेट करके आपको दिखाएंगे कि मेरे bank account में कितना देर के बाद ये मुझे पेमेंट मिलता है। तो जब तक आप लोग इस वीडियो में बने रहे और हम आपको वीडियो को पॉज करके अब हम बताते हैं कि मेरे bank account में कितना देर के बाद यहाँ पर पेमेंट मिलता है। तो आप लोग इस वीडियो में बने रहें। तो दोस्तों मेरे bank account में जो मैंने आपके सामने एक हज़ार एक सौ बीस रुपया यहाँ से withdrawal किया हुआ था वो मेरे bank account में पहुँच चुका है। तो दोस्तों इस पैसा को मेरे bank account में आने में लगभग दो दिन का यहाँ पर समय लग चुका है। तो दोस्तों सबसे पहले जो मुझे बैंक की तरफ से मैसेज मिला है उसको हम सबसे पहले यहाँ पर आपको दिखाएंगे पेमेंट प्रूफ के रूप में। तो अभी आप यहाँ पर मैसेज पे हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर मैसेज मिला है उस पर हम टैप करेंगे। टैप करने के बाद दोस्तों अभी आप देख सकते हो तेरह तारीख को मैंने withdrawal किया हुआ था और यहाँ पर पंद्रह सात दो हज़ार बीस को मेरे bank account में पहुँच चुका है पैसा, जो कि एक हज़ार एक सौ बीस रुपया मेरे bank account में ऐड हो चुका है सक्सेसफुली। तो दोस्तों सबसे पहले हम यहाँ पर अब ऐप के अंदर लेकर के चलते हैं और यहाँ पर आपको दिखाते हैं कि किस तरह का इंटरफेस शो करता है। तो दोस्तों मैंने ऐप को ओपन कर लिया है। ओपन करने के बाद हम वहाँ पर थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद इस तरह से स्क्रॉल डाउन करेंगे और स्क्रॉल डाउन करने के बाद आपको यहाँ पर मिलेगा withdrawal हिस्ट्री, उस पर हम सबसे पहले यहाँ पर क्लिक करेंगे। फिर दोस्तों यहाँ पर आपके सामने डिटेल का एक ऑप्शन दिख रहा होगा, उस पर सबसे पहले हम यहाँ पर क्लिक करेंगे। फिर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर इस पेज पर आ जाएंगे और आने के बाद यहाँ पर देख सकते हो दोस्तों सारे जगह पे यहाँ पर सही का टेप लग चुका है। तो दोस्तों पंद्रह तारीख को यहाँ पर आप देख सकते हो पंद्रह तारीख को नौ बजकर उन्नीस मिनट में मेरे bank account में यहाँ पैसा मेरा भेज दिया गया था, जो कि मेरा पैसा दस बजकर इकतालीस मिनट में पहुँचा था। तो दोस्तों कुछ देर का यहाँ पर प्रोसेसिंग लगता है, उसके बाद आपके bank account में पहुँचता है। तो दोस्तों मैंने आपको इस वीडियो में आपको शुरू से लेकर के पैसा bank account में पहुँचने तक का वीडियो आपको बनाया है पूरा लाइव प्रूफ के साथ। तो दोस्तों वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को जरूर दबाएं ताकि हमारे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले मिल सके। तो चलिए दोस्तों मिलता है अगली वीडियो में, जब तक के लिए गुड बाय।